ग्रहमंद्री डॉक्टर नरुत्तम इश्वय ने पीएफ़ाई मामले पर कहा कि बाराप पहले से थे प्रोटेक्शन वारंट पर पुलिस नासिर नदमी को और अंगावाद से लाई है यहां 27 अक्टूबर तक रिमांड पर रखा जाएगा उन्होंने बताया कि आरूपी युवाओं का ब्रेंड वाश करता था साक्षों के आधार पर गिरफ्तारी की गई है साथ ही महरास्ट और गोवा के साथ दूसरे राज्यों से संपर्क में हैं और लगातार पुंस्ताच की जा रही है बारा पहले से हमारे पास थे प्रोड़क्शन वारेंट के तहट नासिर नदवी जी को औरंगावास से लेकर आए हैं 27 अक्टूबर तक की रिमांड अदालत से उनकी नासिर नदवी की ली गई है पीएफाई के ये महराश्ट साखा के अद्देश थे गोवा महराश्ट और मद्द्रदेश के जॉइंट के ये सेकेर्टरी भी थे ये पीएफाई के सदश्चों की ट्रेनिंग भी कराते थे लोगों को अलग-अलग लोगों से मिलवा कर ब्रेन बाउस करके उकसाते थे असंदिक गत्विदियों के लिए जो तकनीकी साक्ष सामने आये थे उसके आधार पर पूस्ताच के आधार पर जो साक्ष सामने आये थे उसके आधार पर नासर नद्वी को गिरबदार किया है दूसरे राज्यों से भी इस संबंद में संपर्क में हैं हमारी मद्यपुदेश पुलिस महराष्ट पुलिस से लगातार संपर्क में हैं पूस्तात में जैसे जैसे साक्ष मिलते जाएंगे तारवाई आगे बढ़ती जाएगे